राम राम किसान भाइयों, कैसे हैं आप सभी लोग? आशा करता हूं आप सभी लोग अच्छे होंगे। भगवान से प्रार्थना भी करता हूं आप सभी लोग सदैव सुखी एवं संपन्न रहें। VP cow lover चैनल पर आप सभी लोगों का दिल से स्वागत है और VP cow lover चैनल की तरफ से आप सभी लोगों के चरणों में नमस्कार। तो मेरे प्यारे अन्नदाताओं, आज का टॉपिक है डेयरी फार्मिंग में, डेयरी कैटल में, डेयरी पशुओं में थनैला रोग, Mastitis. इस समस्या ने हमारी आर्थिक जो स्थिति है उसको झकझोर कर रख दिया है थनैला ने। यदि एक रिपोर्ट के अनुसार देखा जाए तो भारत में 70 करोड़ रुपए का प्रतिवर्ष नुकसान होता है केवल थनैला के द्वारा, 70 करोड़ रुपए का। इसमें मानव स्वास्थ्य विभाग की रिपोर्ट के अनुसार देखा जाए तो थनैला के द्वारा जो भी दूध होता है उस दूध के द्वारा मनुष्यों में ट्यूबरकुलोसिस की बीमारी पनपती है, ब्रूसेलोसिस करके बीमारी फैलती है, गैस्ट्रोएंट्राइटिस बीमारी फैलती है, स्कारलेट फीवर फैलता है। ये इतनी खतरनाक बीमारियां हैं जो मनुष्य की जान ही ले लेती हैं। 90% लोग इस बीमारी के द्वारा खत्म हो जाते हैं, उनकी मृत्यु हो जाती है। कारण क्या है? सिर्फ पशुओं में थनैला। अब ये थनैला होता क्यों है और होता किसमें है? अधिकतर जो डेयरी फार्मिंग में या अधिक दूध देने वाले हमारे पशु गाय भैंस हैं उनमें थनैला अक्सर हो जाता है। अब यहाँ पर भी हमारी लापरवाहियां रहती हैं थनैला होने के लिए, पूरी तरीका से हम स्वयं जिम्मेदार हैं। यदि हम थोड़ी सी सावधानियां बरतें तो थनैला होने की स्थिति ही नहीं आएगी, Mastitis होगा ही नहीं किसी भी प्रकार का, किसी प्रकार का थनैला नहीं हो सकता डेयरी फार्मिंग में। जितने भी हमारे कैटल्स होते हैं उनमें कोई दिक्कत नहीं होगी। बस जरूरत है तो किसकी, हमें थोड़ी सी सावधानी बरतने की। वह सावधानी मैं पहले भी लोगों को बता चुका हूं, लेकिन आज फिर मैं बता रहा हूं। आप लोग सिर्फ ये देखते हो, ये जो बेवकूफ इंसान बैठा हुआ ये सिर्फ बता रहा है और कुछ नहीं। अरे भाई, इस कान से सुनने की अपेक्षा, इधर निकालने की अपेक्षा इसे माइंड में ही रहने दिया करो मेरी बातों को। यदि आप माइंड में रखोगे तो आप कभी भी आर्थिक समस्या का सामना नहीं करोगे, फायदे में रहोगे। तो इसमें होता क्या है, जैसे ही हमारी गाय हुई या भैंस हुई है, उसका प्रसव नजदीक है, और जब वह अपना अडर विकसित करती है, उसी समय से हमें सावधानियां बरतनी है। सबसे पहली सावधानी ये है कि हम अपने पशु को, गाय हो या भैंस हो, उसे रेत पर बिठाएंगे। हमारे घर में फर्श पड़ा हुआ, कोई बात नहीं, फर्श पड़ा रहने दो, लेकिन उस फर्श के ऊपर हम करीब छह छह इंच या आठ आठ इंच के करीब रेता डाल देंगे। कब से डालेंगे? जैसे ही हमारी गाय भैंस का प्रसव होने वाला होगा और जब वो अडर विकसित करती है, उसे रेत पर बिठाएंगे। पहली सावधानी। दूसरी सावधानी, उसके अडर पर पर डे हमें पोटेशियम परमैंगनेट के घोल का स्प्रे करना है। अब स्प्रे के लिए कोई मशीन नहीं लानी है आपको। भाई हम लोग सैनिटाइजर यूज करते थे ना, वही सैनिटाइजर वाली शीशी ले लीजिए आप, उसमें पोटेशियम परमैंगनेट का घोल भर के हाथ से दबा करके स्प्रे करते रहें। बस दिन में एक बार स्प्रे करते रहें, जब तक बच्चा दे तब तक। अब बच्चा दे दिया है, बच्चा देने के दौरान उसका अडर बुरी तरीका से विकसित हो जाता, चारों तरफ फैल जाता है। जब फैलता है अडर, टाइट भी होता है और हमारा पशु बैठता है जब, तो बैठते टाइम पर पशु के थनों से दूध निकल जाता है। जब दूध निकल जाएगा पशु के थन से, किसी भी एक थन से भी दूध निकल गया, तो उस थन का जो होल होता है दूध निकलने वाला, वो करीब करीब 30 मिनट तक खुला रहता है। तो हमें क्या करना है, दोबारा फिर से हमें स्प्रे कर देना है। और जब बैठता है तो हमें इस चीज की खुद निगरानी रखनी, सावधानी बरतनी है कि इसके थनों से कहीं दूध निकला तो नहीं है। यदि निकल गया है कोई बात नहीं, निकल जाने दीजिए, उस पर पोटेशियम परमैंगनेट का घोल का स्प्रे कर दीजिए आप। ये रही आपकी दूसरी सावधानी। अब कभी-कभी क्या होता है कि हम जब दूध निकालते हैं तो हमारा दूध निकालने का तरीका गलत होता है। सपोज कीजिए ये हमारी भैंस का या गाय का थन है, ये वाला ये थन है, ठीक। अब इस थन को 90% लोग किस प्रकार से मिल्किंग करते हैं वो मैं बता रहा हूं। इस तरीका से अंगूठा, सबसे पहले ये अंगूठा मोड़ लेते हैं। जब लोग दूध निकालते हैं तो ये अंगूठा मोड़ते हैं, अंगूठा मोड़ करके ऐसे करके थन जो है अपने हाथ से दबाते हैं। दूध निकलता, कोई बात नहीं, आसानी से निकल आता, लेकिन ये अंगूठा का यहाँ पर दबाव पड़ता है। जब दबाव पड़ता है तो उसकी नसों में प्रॉब्लम हो जाती है, स्वेलिंग आ जाती है।
वहीं से थनैला की शुरुआत होती है। तो यदि हमें दूध निकालना है, कैसे निका, निकालेंगे? हम इस तरीका से पूरी मुट्ठी से दूध निकालेंगे, ऐसे करके पूरी मुट्ठी से, तो भैंस को थनैला और गाय को थनैला होगा ही नहीं। मैंने देखा हुआ, मेरा खुद का प्रैक्टिकल किया हुआ, लोगों के द्वारा निरीक्षण किया, लोगों के साथ जाकर के, लोगों के घरों पर जाकर मैंने निरीक्षण किया है। उन्होंने बच्चे को लगाया, गाय भैंस ने दूध उतार दिया, उन्होंने दूध निकाल लिया खूब अच्छी तरीका से, दोबारा फिर से बच्चा छोड़ दिया। जब आपने बच्चा छोड़ दिया है तो उसके थनों में तो दूध हो या ना हो, लेकिन बच्चा जबरदस्ती उससे दूध निकालने की कोशिश करेगा। उस समय भी उसके थनों पर दबाव पड़ता है और कभी-कभी किसी थन में चोट भी लग जाती है या दांत लग जाता है। वहां से थनैला की शुरुआत होती है। अगली प्रॉब्लम क्या होती है, जब बच्चे ने दूध पिया है तो उसकी लार और उसकी गंदगी गाय भैंस के थनों में लगी रह जाती है। तो दूध निकालने का तरीका ये है, सबसे पहले हमें बच्चे को दूध पिला देना है, उसके बाद में ठीक से थन हम साफ करेंगे। साफ करने के बाद अपने मुट्ठी से ऐसे करके दूध पूरा निकाल लेंगे। जब दूध निकाल लिया मैंने, अब क्या करना है, तुरंत ही थन पानी से साफ करके उस पर पोटेशियम परमैंगनेट का स्प्रे कर देना है। तुरंत ही हम अपने पशु के लिए अच्छा चारा डालेंगे। दूध निकालने के बाद उसे गुड़ खिलाएंगे, जो भी हमें बढ़िया चीज खिलानी होगी वो खिलाएंगे। उसकी नांद में उसका जो भी यानी कि फी, फीड वाला बर्तन होता है उसमें तुरंत चारा डाल देंगे, जिससे करीब करीब आधा घंटा तक हमारा पशु खड़े होकर के चारा खाता रहे, बल्कि बैठे ना। ये बैठ गया तो उसके जो होल खुले रहते हैं दूध वाले तीस मिनट तक, उनमें इन्फेक्शन बैक्टीरिया तुरंत पहुंचता है और वहां से थनैला की शुरुआत होती है। ये तो हो गई थनैला की शुरुआत। ठीक इस तरीका से थनैला की शुरुआत होती है और उम्मीद करता हूं कि आप भविष्य में इस प्रकार की कभी कोई लापरवाही नहीं करेंगे। अब सपोज कीजिए एक दो परसेंट लोगों ने लापरवाही दी, गाय भैंस को थनैला हो गया। थनैला नहीं होता है, थनैला कब होता है? बहुत डेंजर सिचुएशन में होता है। सबसे पहले थनों में सूजन आती है या अडर के किसी हिस्सा पर सूजन आती है, तो आपको करना क्या है, सौ ग्राम अंडी का तेल, पचास ग्राम शहद और पांच ग्राम चूना मिला करके इनका पेस्ट तैयार कर लें। हमें देखना है कि हमारी गाय भैंस के किसी एक थन में दूध टाइट निकल रहा है या फब्बारा निकल रहा है या थन मोटा है एक, या फिर एक थन छोटा हो गया या अडर में कहीं पर स्वेलिंग आ रही है, तो उस स्थान पर हमें मालिश नहीं करनी है, बल्कि वो दूध निकालने के बाद वहां पर वो पेस्ट लगा देना है। जब तीन चार दिन आप पेस्ट लगा देंगे तो फिर बहुत सूजन जो होती है बिल्कुल खत्म हो जाएगी, थनैला आगे बढ़ने की कोशिश ही नहीं करेगा। अब हम देखते हैं कहीं पर जख्म हो गया, बच्चे ने दांत मार दिया, तो उसके लिए हमें क्या करना है? सीधा सीधा सा एक मैं बताए दे रहा हूं आप लोगों के लिए, एक पोविड एफआर स्प्रे आता है। कितना भी हैवी जख्म हुआ हो बॉडी पर, कहीं पर भी आप पोविड एफआर का स्प्रे कर दीजिए। गाय भैंस का दूध निकालने के बाद जहां पर दांत लगा हुआ या कुछ लकड़ी चुभ गई है या थन पर जख्म हो गया है या अडर में कोई कहीं पर कोई जख्म, खुला जख्म है, तो वहां पर दो दिन आप पोविड एफआर का स्प्रे डालिए, वहां से प्रॉब्लम खत्म हो जाएगी। अब थनैला का पॉइंट एक और बचा हुआ है कि अक्सर जब हमारी गाय भैंस टाइम से जेर नहीं गिरा पाती है या बिफोर टाइम बच्चा दे देती है, उस दौर में भी थनैला की पूरी पूरी संभावना रहती है। तो सबसे पहले हमें क्या करना है प्रसव के बाद में, उसके लिए जो भी हम चाहें मार्केट से अपना वो लेकर आए सिरप और उसे दो चार छह दिन या पंद्रह दिन तक पिलाएं, जिससे बच्चादानी का इन्फेक्शन ना हो। इस तरीका से बचाव कर सकते हैं। अब आज मैं सबसे आसान तरीका बताऊंगा थनैला ठीक करने के लिए। टीटासूल करके एक बोलस आती है, जिसका एक पैकेट आता है टीटासूल का, उसमें दो प्रकार की बोलस निकलती हैं। एक बोल, बोलस जो होती है उस पर चांद छपा होता है और दूसरी बोलस पर सूरज छपा होता है। जिस बोलस के रैपर पर सूरज छपा है वो आपको सुबह को खिलानी है और जिस पर चांद छपा हुआ है वो आपको शाम को खिलानी है। मोनोफ्लॉक्स बोलस जरूर खिलानी है। कम से कम तीन दिन तक आप मोनोफ्लॉक्स बोलस खिलाइए और जब तक पूरी तरीके से खत्म ना हो जाए थनैला, तब तक आप जो है उसे वही टीटासोल बोलस खिलाते रहेंगे, थनैला पूरी तरीका से खत्म हो जाएगा।